हेलो दोस्तों, आज इस पर्टिकुलर वीडियो पे हम ये देखेंगे कि हमारा प्रेडिक्शन के मुताबिक इधर से जो एक फॉल का स्टार्ट हो चुका है, तो क्या ये वाला फॉल क्या एक नया कोई ट्रेंड का स्टार्ट है, मतलब इधर से एक जो फॉल था क्या उसका एक कंटिन्यूएशन होगा, इधर से मार्केट जो है क्या ये पंद्रह हज़ार के आसपास तक आएगा या फिर इधर से ये एक बस इंटरडे का फॉल है और उसके बाद इधर से ये ऑल टाइम हाई के लिए फिर से जाएगा, वो हम डिस्कशन करेंगे as per Elliott wave theory इस पर्टिकुलर वीडियो पे। और उसके साथ साथ जो और चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे वो ऑलरेडी आपको ये राइट साइड पे दिख रहे हैं। और क्योंकि ये वीकेंड का वीडियो है तो चलिए पहले मैं थोड़ा वीकली टाइम फ्रेम से स्टार्ट करता हूँ। Normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं। उसके अंदर फर्स्ट वेव, थर्ड वेव और फिफ्थ वेव होता है आपका मेन ट्रेंड, जिसके अंदर पांच सब वेव रहते हैं, और सेकंड वेव और फोर्थ वेव होता है आपका एक रिट्रेसमेंट जोन, जहां पर आपका प्रॉफिट बुकिंग चलते हैं। तो ये Nifty का वीकली टाइम फ्रेम पे मैं इसको ऐसे मार्क किया हूँ कि ये वन, ये टू, ये थ्री हो गया, उसके बाद ये फोर हो रहे हैं और उसके बाद ये इधर से शायद फाइव के लिए ऊपर जा सकते हैं। ये हमारा एक प्रेडिक्शन है। और ये वाला जो थ्री है, जैसे इधर भी थ्री के अंदर पांच सब वेव इधर मैंने मार्क कर चुका हूँ, तो सिमिलरली इधर भी ये थ्री के अंदर हमारा ये आपका वेव वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच सब वेव हो गया। और इधर भी जैसे इस थ्री के बाद ये फोर्थ वेव आ चुके हैं, सिमिलरली मुझे लग रहा है कि ये वाला जो बड़ा वाला थ्री है कुछ इधर ही हो गए हैं। उसके बाद ये फोर्थ के अंदर मार्केट अभी भी है और ये फोर्थ के अंदर नॉर्मली सिंपली वे पे हम इसको ए बी सी मार्क करते हैं, लेकिन जब मार्केट ये फोर्थ वेव के अंदर ज़्यादा समय बिताने लग जाते हैं तो उसको हम ऐसे ही कुछ W X Y X Z ऐसे करके मार्क करते हैं। तो अभी हम एक्चुअली ये प्रेडिक्शन करने का कोशिश कर रहे हैं कि ये फोर्थ वेव कहाँ तक खत्म हो सकते हैं। उसके बाद इधर से as per Elliott wave theory का जो एनालिसिस है उस मुताबिक मार्केट इधर से कितना ऊपर जा सकते हैं और कहाँ से ये फॉल जो है फोर्थ वेव का फॉल कंप्लीट हो सकते हैं और उसके बाद ये कहाँ से ये आपका फिर से एक अप ट्रेंड चालू कर सकते हैं। तो चलिए हम थोड़ा डेली टाइम फ्रेम पे जाते हैं और इसको थोड़ा और अच्छे से एनालिसिस करके समझने का कोशिश करते हैं। और जैसे कि मैंने अभी आपको बोला कि ये फोर्थ के अंदर ये जेड वेव चल रहे हैं जो W X Y X Z हो रहे हैं एक्चुअली। तो ये जेड के अंदर नॉर्मली तीन सब वेव रहते हैं, जिसको मैंने ये ए, ये बी और ये सी मैंने मार्क कर चुका हूँ। और इधर से हमारा एक्सपेक्टेशन है कि ये सी के लिए इधर से थोड़ा नीचे आए, जो लगभग आपका पंद्रह हज़ार पाँच सौ या उससे भी नीचे होना चाहिए, जैसे कि चौदह हज़ार सात सौ आठ सौ तक भी ये आ सकते हैं। तो इसका कितना पॉसिबिलिटी है उसको जानने के लिए हमको थोड़ा और छोटा टाइम फ्रेम पे जाना पड़ेगा, जैसे कि दो घंटे या एक घंटे, और उसके बाद हम उसका एक कंप्लीट और डिटेल एनालिसिस कर पाएंगे कि ये क्या क्या पॉसिबिलिटी बना सकते हैं। तो चलिए टू आवर्स के टाइम फ्रेम पर चलते हैं। इधर मुझे जो लग रहे हैं ये जो ए हो रहे हैं, ये ए शायद ये वन टू थ्री फोर फाइव करके इधर कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद ये बी के अंदर ए बी सी बनाकर जा रहे हैं और हमारा प्रेडिक्शन जो था कि ये वाला जो लो है इसको ये होल्ड कर जाएगा और इसके बाद इधर से ये थोड़ा ऊपर जाएगा, लेकिन ये जो ऊपर जाएगा इस पर आप होल्ड करके बैठे ना रहें, अपना जो पोजीशन है वो बुक कीजिए, क्योंकि इसके बाद ये कभी भी इधर से एक फॉल स्टार्ट हो सकते हैं या फिर इधर से एक डायरेक्शन ये चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये बस एक करेक्टिव राइज हो रहे हैं।
तो नेक्स्ट दिन ही आप लोग देख पा रहे हैं कि इंटरडे पे क्या हो गया, एक फ्लैश सेल आ गया। तो ये हमारा पहले से ही प्रेडिक्टेड था कि इधर से आपने जो लॉन्ग्स है वो होल्ड मत कीजिए, और जो लोग बुक कर चुके हैं I think उन लोगों के लिए अच्छा है, जो लोग नहीं किए हैं उन लोगों के लिए पिछला दो तीन दिन का जो राइस पे जो लोग प्रॉफिट बना चुके थे वो चला गया। तो अब बात ये होता है कि ये जो फ्लैश सेल आया क्या इसके बाद इधर से डायरेक्ट पंद्रह हज़ार तक चला जाएगा, ये क्या पॉसिबिलिटी जो है ये कितना है कि इधर से ये जो सी होता है, सी के अंदर नॉर्मली पांच सबब रहते हैं, तो एक दो तीन चार पाँच बनाकर इधर से क्या ये सी चालू हो गया नीचे चला जाएगा, या फिर इधर जो एक दूसरा पॉसिबिलिटी जो पिछले दिन मैं बात कर रहा था कि ये बी वेव के अंदर क्या इधर से कुछ इस तरीके से एक ट्रायंगल भी बना सकते हैं, तो वो पॉसिबिलिटी क्या कितना हो सकते हैं। तो ये ट्रायंगल के अंदर तब हो जाएगा A B C D E. तो ऐसा कुछ बनाने के बाद इधर से एक ट्रायंगल का बाद एक फॉल आ जाएगा और तब ये वाला जो बी है इस बी को हम कुछ इस तरीके से इधर मार्क कर देंगे। तो ये मार्किंग चाहे कुछ भी हो, हमारा डायरेक्शन अभी भी डाउन साइड पे है और हमारा जो एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि ये वाला जो लो कुछ दिन पहले इधर ही बना चुके हैं, तो इस लो को ये तोड़ेगा और इसके बाद इधर से ये नीचे जाने का प्रयास करेगा। लेकिन मुझे एटलीस्ट नहीं लग रहा कि ये जो पर्टिकुलर जो जगह है इधर से ये इतना नीचे जा सकेगा, जो लगभग आपका पंद्रह हज़ार चार सौ तक जाएगा, एग्जैक्टली उतना नीचे अभी के लिए मुझे नहीं लग रहा। और उसके पीछे मोस्टली दो कारण है। पहला कारण ये जेड वेव खुद है और दूसरा कारण इंटरनेशनल मार्केट है। तो पहला कारण को जानने के लिए हमको जानना पड़ेगा ये जेड वेव कैसे बनते हैं। तो इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल ले लेना चाहूँगा। ये जो जिंदल स्टील का जो चार्ट है इसका मैं एक वीकली टाइम फ्रेम पे मैं लिया हूँ। इधर आपको दिख रहा होगा ये आपका मैंने मार्क किया डब्लू, ये हो गया मेरा एक्स और इसके बाद ये मेरा हो गया वाई। अब ये जो डब्लू से नीचे नॉर्मली वाई होना चाहिए, इधर डब्लू से नीचे वाई हो गया। उसके बाद ये जो जेड होता है नॉर्मली जेड कहाँ तक बनना चाहिए, जेड होना चाहिए ये वाई से नीचे। सिमिलरली इधर भी ये जो जेड है ये मुझे लग रहा है कि इतना तक आ सकते हैं, अगर आप बुकिश नॉलेज वाइज देखें तो इधर तक आना चाहिए, जो लगभग आपका पंद्रह हज़ार से भी नीचे जा सकते हैं। लेकिन जेड वेव हमेशा ऐसा नहीं बनते। तो जेड वेव जो है इधर देखिए ये एक्स बन गया, इसके बाद इधर से ये जेड बन गया। ये जेड जो है ये वाई से बहुत ऊपर तक बने हैं। ये वाई था लगभग आपका 340 के आसपास और ये जो जेड बने ये लगभग बने थे 360 के आसपास। तो इसीलिए बहुत सारे जो लोग नए वेव सीख रहे हैं तो वो लोग क्या करते हैं, इसको नॉर्मली ये वेव वन और इसको वेव टू मार्क करके चले जाते हैं। इसके बाद ये थ्री का राइज इसको वो लोग ऐसे मार्क कर देते हैं। अब उस मुताबिक भी अगर देखें तो तब भी चलेगा, लेकिन मुझे जो लग रहा है कि इधर ये एक्स ये जेड हुआ है और इधर एक ऑल्टरनेट काउंट ये वन ये टू आप मार्क करके इधर भी आप थ्री के लिए जा सकते हैं, ऐसा भी आप देख सकते थे। अब देखिए ये वन टू के बाद थ्री हो रहे हैं या एक्स जेड के बाद ये वन ये टू थ्री ऐसा कुछ हो रहे हैं, तो जो भी पॉसिबिलिटी कुछ होना है ये हो जाए, लेकिन इधर से हमारा दोनों केसेस में डायरेक्शन जो है वो अप साइड पे है। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि डायरेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
मेरा कोई भी वीडियो उठाकर देख लीजिए, मैं ये जो मार्किंग है मैं बोलते रहता हूँ कि ये मार्किंग उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है। तो इसको अगर एक्स जेड या वन टू जो भी मार्क कर ट्रेड कर इसके बाद इधर से ऊपर जाना चाहिए तो ये चला भी गया। इसको भी मैं अगर डेली टाइम फ्रेम पे दिखा देना चाहूँगा कुछ इस तरीके से हो गया। तो कुछ लोग इसको शायद ऐसे कुछ एक लीडिंग डायगोनल या ऐसा ही कुछ मार्क करना चाहेंगे तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू, ऐसा करके भी कुछ लोग मार्क करना चाहेंगे। टू के अंदर से ए बी सी ऐसा भी मार्क कर सकते हैं। और ये जेड वेव जो होते हैं इसके अंदर भी सिमिलरली तीन वेव होता है जो मैं इधर भी दिखा रहा हूँ, ए बी और सी। तो सिमिलरली इधर से भी आपको एक्सपेक्टेशन होगा कि ये जो है ये जेड हो सकते हैं, इसको भी, या फिर इसको ये जो एक्स को जैसे ये आप कुछ लोग वन कुछ लोग टू मार्क कर रहे थे जो मेरा एक ऑल्टरनेट काउंट था इधर, तो उस हिसाब से भी अगर आप देखें तो nifty में भी ये वाला जो एक्स है इसको भी आप वन और ये जो जेड हो रहे हैं, जेड के अंदर ए बी सी हो रहे हैं तो ये टू हो रहे हैं, उसके बाद ये थ्री के लिए इधर से ऊपर जाएगा, ये भी एक पॉसिबिलिटी आप मार्क कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है इसलिए ये जो जेड वेव है ये एक्चुअली बुकिश नॉलेज वाइज देखें तो ये बहुत नीचे आ सकते हैं, लेकिन ये जेड जो है ये कभी भी कहीं पर भी खत्म हो सकते हैं। जैसे ये Jindal steel and power sector का जो स्टॉक है इधर हुआ था। और दूसरा एक कारण जिस कारण मैं बोल रहा था कि ये जेड जो है कहीं पर भी खत्म हो सकता है, उसके कारण ये एस एन पी फाइव हंड्रेड का चार्ट है। ये जो यूएस मार्केट है ये इधर से पिछले कुछ दिन से इधर अगर आप देखेंगे तो एक बहुत तेजी के साथ एक लगातार गिरते जा रहे हैं, जो लगभग आपका इधर से 4500 के आसपास ये 4100 चला, जो एक बहुत बड़ा फॉल आप कह सकते हैं। तो हमारा प्रेडिक्शन ये था कि इधर से nifty भी अगर इस फॉल के साथ साथ कंटिन्यू करता कि इधर से nifty भी इतना तेजी के साथ नीचे आने का प्रयास करता तो हम भी बोल देते कि इधर से ये जो nifty पे पंद्रह हज़ार के आसपास जो हमारा प्रेडिक्शन था वो सही रह जाएगा, लेकिन मुझे ये नहीं लग रहा। लेकिन nifty जो है वो उतना तेजी के साथ फॉल हो नहीं रहा है और ये जो एस एन पी फाइव हंड्रेड है इसका एक बहुत शार्प मोमेंटम के साथ ये नीचे आ रहे हैं। तो इधर से मुझे लग रहा है कि ये और नीचे मतलब ऑलमोस्ट 3900 या फिर उससे भी नीचे ये एस एन पी फाइव हंड्रेड जा सकते हैं। और इसके कारण ही हमारा nifty पे थोड़ा एक फॉल आ तो रहा है, लेकिन वो nifty ज़्यादा देर तक उधर टिक नहीं रहा है, वो उधर से ऊपर चले जा रहे हैं और उसके बाद फिर से एक फॉल देने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन nifty कुछ इस तरीके से ऐसा ऐसा कुछ कर रहे हैं। तो nifty जो है ये इधर ही एक कुछ ऐसा ट्रायंगल या ऐसा कुछ भी एक पैटर्न बनने के साथ प्रयास कर रहे हैं। तो इसीलिए मेरा मानना ये है कि ये जो nifty है ये बहुत शार्पली इतना गिरेगा, इसका चांस जब ये एस एन पी फाइव हंड्रेड इधर से गिर रहा था तो इसका चांस जितना मुझे लग रहा था nifty पे इसका असर पड़ेगा, अभी उतना नहीं लग रहा क्योंकि ये इतना फॉल के बाद भी हमारा nifty होल्ड कर गया। तो इस हिसाब से भी मैं बोल रहा हूँ कि इधर से nifty जो है इतना नीचे आना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी nifty पे मैं अभी भी बेयरिश ही हूँ, अभी भी ऐसा नहीं कि nifty को मैं ऑल टाइम हाई पे चला जाएगा, इतना बुलिश हूँ। तो इसलिए हमारा एक्सपेक्टेशन है ये nifty जो है इधर से और थोड़ा फॉल होगा, लेकिन इतना नीचे आने का चांस जो है ये जितना समय इधर ही बिता रहे हैं उतना कम होते जा रहे हैं। तो nifty पे मैं शॉर्ट टर्म और मिड टर्म पे मैं अभी भी थोड़ा बेयरिश ही हूँ और इधर से ये मैक्सिमम ऊपर तक जाएगा, जैसे मैंने पिछले दिन भी आप लोगों को दिखाए थे एज पर फिबोनाची ये मैक्सिमम जो हो सकते हैं ये सत्रह हज़ार छः सौ या सिक्स फिफ्टी के आसपास तक जा सकते हैं, जो सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट का रेजिस्टेंस भी है, तो इसीलिए ये मैक्सिमम उधर तक जा सकते हैं। ये अभी के लिए मुझे वहीं लग रहे हैं।
और नहीं तो जैसे इधर एक ट्रायंगल का पॉसिबिलिटी दिखा, ये भी ये बना सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी इधर से एक फॉल आने का एक पॉसिबिलिटी ये कर सकते हैं। तो ओवरऑल इसलिए मैं nifty पे थोड़ा न्यूट्रल टू बियरिश हूँ ये बोलना चाहूँगा, क्योंकि इतना शार्प फॉल शायद ना भी आए लेकिन तब भी ये न्यूट्रल ही रह जाएगा। तो न्यूट्रल टू बियरिश हूँ अभी के लिए nifty पे। और ये जो bank nifty है इधर मुझे जो लग रहा है कि ये nifty से थोड़ा ज़्यादा बुलिश है, लेकिन फिर भी इस पर भी हमारा एक जो काउंट है वो ये है कि इधर से मार्केट जो है थोड़ा नीचे आने का प्रयास करेगा। तो ये हो गया हमारा ए, ये हो रहा है हमारा एक बी और ये हो रहा है हमारा एक सी। तो ये मिलाकर इधर भी एक जेड वेव बनाने का पॉसिबिलिटी है, जैसे मैं nifty पे भी दिखा रहा हूँ, bank nifty पर भी सेम ही है। तो इधर से हमारा एक्सपेक्टेशन है ये इधर से शार्पली थोड़ा नीचे आए, लेकिन जैसा कि यूएस मार्केट जो है वो उतना शार्पली फॉल नहीं कर रहा, तो हो सकता है ये इधर से कितना नीचे आएगा इस पर हमारा संदेह है, लेकिन फिर भी हमारा ओवरऑल काउंट जो है ये ओवरऑल नीचे की तरफ ही है और मुझे लग रहा है कि ये जेड वेव बनाने के लिए नीचे आने का प्रयास कर रहा होगा, क्योंकि नॉर्मली ऐसा नहीं होता कि nifty ऐसे ऊपर जाना है, bank nifty ऐसा नीचे जाना है, ऐसा नॉर्मली नहीं होता। तो ये अगर जाएगा तो दोनों का दोनों ही एक साथ ऊपर जाएगा और अगर नीचे जाएगा तो nifty और bank nifty दोनों का दोनों ही एक साथ नीचे जाएगा। तो जो भी तो ये पांच सब वेव मिलाकर मुझे लग रहा है कि ये ए बनते हैं, तो ये ए बनाए, फिर ये बी बना रहे हैं और उसके बाद ये सी बनाने के लिए नीचे आ सकते हैं। हो सकते हैं कि इधर से मैक्सिमम थोड़ा बी के लिए और थोड़ा ऊपर जा सकते हैं, लेकिन फिर भी ये नीचे आने का प्रयास करेगा। अभी के लिए मुझे यही लग रहे हैं। अब nifty और bank nifty में एक ऑल्टरनेट काउंट देना चाहूँगा। आप ये ऑल्टरनेट काउंट का मतलब एक ही है कि अगर किसी कारण ये वाला हमारा जो ए बी सी वाला जो प्रेडिक्शन है ये किसी कारण खत्म हो गया या फिर फेलियर हो गया, तो तब ये कहाँ से ये उल्टी तरफ जा सकते हैं, ये देखने के लिए बस हम एक ऑल्टरनेट काउंट रख रहे हैं ताकि हम तुरंत ही दूसरी तरफ हमारा पोजीशन ले सकें और हमारा जो शॉर्ट पोजीशन है उसको हम तुरंत ही काट पाए। ऐसा नहीं कि हमारा इधर से जो भी प्रॉफिट हो रहा था उसको हम लॉस पे चले जाने का अपेक्षा करें। तो इसीलिए मैं इधर से एक ऑल्टरनेट काउंट देना चाहूँगा। ये ऑल्टरनेट काउंट जो था पहले कि ये वन ये टू, ये अभी नहीं लग रहा क्योंकि ये टू के अंदर तो नॉर्मली तीन सब वेव होना चाहिए, इधर पांच सब वेव है। तो इसीलिए मैं कुछ इस तरीके से जैसे इधर मार्किंग में आपको दिखा रहा हूँ, ये हो गया मेरा वेव वन, ये जो है टू के अंदर ए बी सी मिलाकर हो गया मेरा इधर से एक वेव टू, और उसके बाद इधर से ये थ्री के लिए ऊपर जाएगा, फिर फोर, फिर ये फाइव के लिए ऑल टाइम हाई पे या बहुत ऊपर तक जैसे फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड तक भी ये जा सकते हैं। लेकिन अभी के लिए ये मेरा ऑल्टरनेट काउंट है। अगर किसी कारण मेरा ये जो मेन काउंट है ये जेड वाला ये अगर फेलियर हो गया तो तब जाकर मैं ये वाला काउंट को मैं लेना चाहूँगा। लेकिन अभी के लिए फिलहाल जो मुझे लग रहे हैं ये इधर से अभी भी नीचे आने का एक प्रयास कर सकते हैं और इसका जो टारगेट होना चाहिए ये एक्चुअली अगर देखें तो ये वाई वेव जहाँ पर बने हैं इससे नीचे ये जेड नॉर्मली आना चाहिए। तो हमें यही लग रहे हैं कि ये इधर से बहुत नीचे तक आने का थोड़ा प्रयास कर सकते हैं। तो अभी हम आ गए ये ओपन इंटरेस्ट के डाटा पे। इधर जो स्मार्ट मनी है वो क्या कर रहे हैं, वो ये अठारह हज़ार के आसपास से कॉल सेल कर रहे हैं। तो मतलब अठारह हज़ार के आसपास एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस जोन बना रहे हैं जो हमारा elliott wave थ्योरी के मुताबिक भी अगर आप देखें तो इधर से भी ये ऊपर जाने का प्रयास करेगा। तो इसको भी अठारह हज़ार के आसपास एक रेजिस्टेंस लाइन को इसको ब्रेक करना पड़ेगा, तो ये इधर से एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस जोन बन सकते हैं इसके लिए, तभी जाकर ये ऑल टाइम हाई को टच कर पाएगा। और ये अठारह हज़ार के नीचे अगर आप देखें तो ये सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास एक और एक रेजिस्टेंस जोन बन चुके हैं। तो लोग इधर से थोड़ा बी आर ई सी है और लोग चाह रहे हैं कि इधर सत्रह हज़ार तीन सौ जो है इसको एक रेजिस्टेंस बना दे और इधर से मार्केट जो है नीचे की तरफ जाए। अब नीचे की तरफ सपोर्ट है और लगभग आपका सत्रह हज़ार या उससे पहले तो सत्रह हज़ार सौ पे भी थोड़ा सपोर्ट है। तो स्मार्ट मनी जो है वो ओवरऑल अगर देखें तो ये नेक्स्ट एक्सपायरी जो वीकली एक्सपायरी के लिए वो लोग थोड़ा बी आर ई सी है अभी के लिए फिलहाल। और अगर ट्वेंटी सिक्स मई के लिए देखें तो वो लोग क्या कर रहे हैं, इधर से एक पुट सेल कर रहे हैं जो वो लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, इधर से मार्केट बहुत नीचे तक आएगा। तो ओवरऑल मंथली डाटा ये बोल रहे हैं कि इधर से बुलिश है, जो मैं वो भी बोल रहा था कि इधर से हमारा ये प्रेडिक्शन है कि ये थोड़ा नीचे आएगा, लेकिन ये बहुत नीचे तक शायद ना भी आ सकते हैं, इधर से ये ऊपर जाने का एक प्रयास करेगा। तो हमारा एज पर elliott wave theory जो हमारा प्रेडिक्शन है कि इधर से नीचे तो आएगा लेकिन ये बहुत नीचे तक शायद ना भी आ सकते हैं और उसके बाद ये इधर से ऊपर जाने का एक प्रयास कर सकते हैं। तो इसीलिए मंथली डाटा भी अभी के लिए जो स्मार्ट मनी है, जो बड़े खिलाड़ी है, वो लोग ये भी प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि मार्केट जो है इधर से बहुत नीचे तक शार्पली अभी के लिए नीचे नहीं आएगा उतना, और वो लोग इस जगह को होल्ड करने का एक तैयारी कर रहे हैं, जिसके लिए मैं nifty पे अभी भी बोल रहा हूँ कि न्यूट्रल टू बीआरईसी हूँ। और अगर आप लोग ये टाइम वाइज एक करेक्शन जो होते हैं elliott वेव पे, उस मुताबिक पे अगर आप देखें तो इधर से इधर तक ये डब्लू जो बना चुके हैं लगभग आपका 42 डेज के आसपास समय लेकर, तो हमारा एक्सपेक्टेशन है ये जेड जो होगा ये भी इधर से थोड़ा ज़्यादा समय ले, तो उसके लिए इधर से इसको इधर एक बहुत नीचे तक आना पड़ेगा, तो आते आते ही इसका समय बीत जाएगा, और नहीं तो इधर ही एक ट्रायंगल जैसा कुछ बनाना पड़ेगा जो मुझे लग रहे हैं। तो इसीलिए मैं आपको ये न्यूट्रल टू बियरिश जो है ये व्यू दे रहा हूँ अभी के लिए। और जो लोग सेफ ट्रेडर्स है मैं ये कहूँगा कि इस वेब से आप लोग थोड़ा दूर रहिए और इधर से जब ऑल टाइम हाई के लिए मार्केट जाएगा तभी जाकर आप लोग बस पोजीशन लेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि मार्केट पे आज दस रुपया आपने इस वेब पे कमाया, फिर इस वेब पे बीस रुपया गवाया, ऐसा करके मार्केट पे आप लोग ओवर लॉस करने से बेहतर है कि आप लोग मार्केट से थोड़ा अभी के लिए दूरी बनाए रखें और इस महीने का फिफ्टीन डेज बीत जाने के बाद ही आप लोग मार्केट पे री एंटर करें। और ये सब कुछ जो भी मेरा व्यू है ये सब कुछ है बस और बस एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, ये आप लोगों को कोई ट्रेडिंग रिकमेंडेशन नहीं है। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.